नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे कोरोना जांच को लेकर। Bihar में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर के बीच में संक्रमित मरीजों की संख्या में सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई है, तो वहीं सबसे ज़्यादा लोगों की मौत हुई हुई है। ऐसे में लोगों को कोरोना की जांच कराने में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में अब coviself नाम का Corona Self Kit तैयार किया गया है, जो जल्द ही बाजार में उपलब्ध हो जाएगा। बताया जा रहा है कि इस किट के आ जाने के बाद से लोगों को कम समय में कोरोना संक्रमण का पता लगा सकता है, जिसके कारण लोग समय रहते इलाज भी कराना शुरू कर देंगे और खुद को होम आइसोलेशन में करने के लिए संक्रमण के चैन को तोड़ सकेंगे। कोरोना जांच के लिए आईसीएमआर ने घर बैठे खुद कोरोना जांच करने के लिए coviself नाम के टेस्ट किट की मंजूरी दे दी है। इस किट से सैंपल लेने के 15 मिनट के अंदर ही कोरोना संक्रमण रिपोर्ट सामने आ जाएगा। मीडिया में चल रही खबरों की माने तो इस किट की कीमत अढ़ाई सौ रुपये बताई गई है। इस किट का इस्तेमाल वैसे लोगों के लिए अधिक कारगर होगा जो किसी कोरोना संक्रमित के संपर्क में आने से खुद के संक्रमण होने को लेकर संशय में हैं या जिनमें कोरोना के शुरुआती लक्षण दिखाई दे रहे हैं। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार आईसीएमआर ने इस किट के इस्तेमाल करने को लेकर एडवाइजरी जारी की है। तो आइए अब जान लेते हैं कि कैसे करें इस किट का इस्तेमाल। इस किट के इस्तेमाल करने के लिए आईसीएमआर ने एक वीडियो भी जारी किया है, जिसमें विस्तार से बताया है कि इस किट का इस्तेमाल हम कैसे करें। इस किट में नेजल स्वैब, एक एस्ट्रेटैनिक ट्यूब और एक टेस्ट कार्ड दिया गया है। किट पर एक स्कैन कोड भी दिया गया है, जिसके माध्यम से आप अपने फ़ोन में my lab coviself app download करके इसे अपने फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं। यह ऐप टेस्ट पूरा होने पर अलार्म बजाएगी और टेस्ट का रिजल्ट ऐप में दिखने लगेगा। आपको टेस्ट करने के लिए स्वैब के ऊपरी हिस्से को बिना छुए उसे नाक में 2 से 3 सेंटीमीटर तक अंदर डालना होगा। इसके बाद इसे स्वैब को दोनों नोट्रीजन में डालकर इसे 5-5 बार घुमाना होगा। इसके बाद आपको स्वैब को एस्ट्रेट्रैब ट्यूब में डालना होगा और उसे अच्छी तरह से घुमाना होगा, जिसके बाद आपको स्वैब के बीच से ही तोड़ देना होगा। इसके बाद आपको इस लिक्विड की 2 बूंदों को टेस्ट किट में डालना होगा। इसके बाद आपका रिजल्ट के लिए 15 मिनट का इंतज़ार करना होगा। अगर रिजल्ट 20 मिनट के बाद आता है तो यह निगेटिव माना जाएगा। लिक्विड डालने के बाद अगर किट में सिर्फ क्वालिटी कंट्रोल लाइन सी पर एक रेड लाइन आती है तो इसका मतलब है कि आप कोविड निगेटिव हैं। अगर किट में क्वालिटी कंट्रोल लाइन सी और टेस्ट लाइन टी दोनों ही रेड हो जाती है तो इसका अर्थ हुआ कि आप कोरोना पॉजिटिव हैं। टेस्ट करने के बाद किट के साथ मिले डिस्पोजल बैग में सब कुछ रखकर उसे अच्छे से डिस्पोजल कर दें। इसके बाद बताया गया है कि फ़ोटो खींचकर ऐप पर करना होगा अपलोड। जो लोग घर में इस किट का जांच करके उन्हें टेस्ट स्ट्रिप की दोनों फोटो खींचनी होगी, उसे ऐप के जरिए अपलोड करना होगा। मोबाइल ऐप का डाटा आईसीएमआर की टेस्टिंग पोर्टल पर अपलोड होगा और मरीजों की गोपनीयता बरकरार रखी जाएगी। जिन मरीजों का टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आएगा उन्हें पॉजिटिव माना जाएगा और उन्हें किसी टेस्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन जिनकी रिपोर्ट निगेटिव आएगा उन मरीजों को आरटीपीसीआर टेस्ट कराना होगा। जब तक जांच रिपोर्ट नहीं आ जाती उन्हें होम आइसोलेशन में रहना होगा। तो एक तरह से हम कह लें कि भारत सरकार यानी कि आईसीएमआर की तरफ से गाइडलाइन जारी की गई है, जिसमें उन्होंने बढ़ते हुए कोरोना संक्रमण को लेकर और जांच को लेकर एक अहम बात कही है, जिसमें उन्होंने जांच आप घर से भी कर सकते हैं, इसको लेकर उन्होंने एक पूरी एडवाइजरी जारी की है, जिसमें coviself नाम की एक कंपनी है जिन्होंने टेस्ट किट जारी किया है, जिससे कि आप अपने घर में भी कोरोना की जांच कर सकते हैं। कोरोना से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।